लोटस आयर्वेद इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौधरी आज हम कुछ हमारे विवर्स का जो कोशन से उनके उपर हम वीडियो बना रहे हैं मुझे उम्मीद है कि उनका संतुष्टी उनको मिलेगा और जो नए हमारे विवर हैं उनको भी देख करके बढ़ता है यह हमारे कुछ मेल और कुछ फीमेल विवर हैं उन्होंने कोशिन किया उसके लिए वीडियो बना रहे हैं तो आई शुरू करते हैं बजन बढ़ने को लेकर के तमाम तरह की बातें कहीं जाती है बजन बढ़ाने या घटाने को लेकर के तमाम मिथक भी लोगों में पच्छली थहें ऐसा कहा जाता है कि सा दी के बाद महिलाओं का बजन बढ़ जाता है इसके पीछे तरक भी दिया जाता है ऐसे में इस बात पर भुरोसा करना मुश्किल हो जाता है कि साधी के बाद रेगुलर सारीरिक सम्वन बनाने से बजन बढ़ता है और डेली सम्वन बनाने से या दिन में कई बार सम्वन बनाने से बजन बढ़ता है यह बात एक मिथक है ऐसा मेरमाना है किया साधी के बाद regular sports संबने से बजन भछता है रिग्लर सेक्स का बजन regular sex का बजन वजन कोई भी संबन नहीं है कि इस बात का कोई भी तत भी नहीं है अगर कानपाण की आद्यत एंस सारी कि・ैक्टिपीटी और लाप्स्ट्य सब्सक्राइल की बज़े से बजन बढ़ता है ना कि रोज़ना सारीडिक सम्मंद बनानी की बज़े से ऐसे में इस बात को ब्रामक ही कहा जा सकता है अगर आप रेगुलर सारीडिक सम्मंद बनाते हैं तो इससे आपको बजन कम भी नहीं हो सकता है कि जब अब सरीरिक सम्मंद बनाते हैं तो कि सेटिस्फाइट होने के बाद सरीर से प्रोलक्टिंग नामक हार्मोन रिलीज होता है इसे कमफर्ट हार्मोन भी कहते हैं अगर सरीर में इस हार्मोन का बजन बढ़ सकता है लेकिन सिर्फ प्रोल बजन बढ़ने का कारण नहीं हो सकता है कि इसके पीछे कई चीजी जुम्यदार होती हैं साधी के बाद महिलाओं का बजन क्यों बढ़ता है महिलाओं में देखा गया है कि साधी के बाद उनका बजन तेजी से बढ़ता है अभी तक लोगों का यही मानना था कि साधी के बाद रेगुलर सारेडिक सम्मन बनानी की बज़े से बज़न बढ़ता है लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है और इस बात का कोई भी बेगानिक तत्थवी सामने अभी तक नहीं आया है है बजन बढ़ने के पीछे कई कारण जिम्यदार हो सकते हैं कि साधी के बाद मेलाओं के डाइट और में बदलाओ होता है इसकी बज़े से बजन बढ़ता है इस के अलाबाद सरीर में होने वाले हार्मोनल्र बदलाओ की बज़े से अब बज़न के बज़mot साधी के बाद PCOS आदी की बज़े से भी बजन और सारीरिक बनामट में बदलाओ देखने को मिलता है। अगर रोजना सारीरिक सम्मट बनाते हैं तो सिर्फ आपके बदन में इस्पूर्ती आते हैं आप हेल्थी महसूस करते हैं आप फिट महसूस करते हैं ना कि आप मोटे होते हैं तो यह मितक है यह गलत है सेक्स डेली करने से कोई भी या आदमी या औरत इस्तिर प्रोष कोई भी मोटान नहीं होता है तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं धन्नबाद जैमातर देगे